चार मई मंगलवार, कुंभ राशि जिंदगी बदल जाएगी, अब खुशियों के दिन आ गए। ग्रह नक्षत्रों की चाल लगातार बदलती रहती है, जिसकी वजह से हर किसी मनुष्य के जीवन में तरह तरह के बदलाव देखने को मिलते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि किसी व्यक्ति की राशि में ग्रह नक्षत्रों की चाल ठीक है तो इसकी वजह से जीवन में शुभ परिणाम मिलते हैं, परंतु इनकी स्थिति ठीक ना होने के कारण जीवन में बहुत सी परेशानियां उत्पन्न होने लगती हैं। बदलाव प्रकृति का नियम है और यह निरंतर चलता रहता है, इसको रोक पाना संभव बिल्कुल भी नहीं है। ज्योतिष गणना के अनुसार कुंभ राशि के लोग ऐसे हैं जिनकी कुंडली में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति शुभ संकेत दे रही है। हाल में मिली सफलता या आमदनी के नए स्रोत के माध्यम से धन मिलेगा। इस धन का सोच समझकर प्रयोग करें। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना महत्वपूर्ण है। डॉक्टर के पास जाना भी आवश्यक हो सकता है। सामाजिक कार्यों का आनंद ले, लेकिन एकांत और आत्मनिरीक्षण के लिए समय निकाले। आज प्राथमिकताओं के अनुसार अपने कार्यों को बांटे। आप उत्साहित महसूस करेंगे, लेकिन यह उत्साह आपको बेचैन कर सकता है। रचनात्मक पेशे वालों को सम्मान मिलेगा। अगर आप अपनी गलतियों को स्वीकार नहीं करते हैं तो आप एक और गलती कर बैठते हैं। सही और गलत की पहचान ही आगे बढ़ने में मदद करती है। ऐसी ही कुछ जरूरी बातें जो कि आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, अंत तक जरूर देखिए। इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही भगवान भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूले। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कुंभ राशि के बारे में विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं आपकी जिंदगी कैसे बदल सकती है उसके बारे में। आज जीवन साथी के साथ ज्यादा समय बिताने का प्रयास करें और उन्हें महसूस कराएं कि वे आपके लिए कितने खास हैं। आपके प्रिय को आपके भावनात्मक समर्थन की जरूरत है। दफ्तर में किसी सहकर्मी के साथ गलतफहमी हो सकती है। हो सकता है आपकी कुछ कहा सुनी भी हो जाए। बेहतर होगा आप संतुलित व्यवहार करें। व्यापारियों को आज अच्छा आर्थिक फायदा होगा। अगर आपका काम जनरल स्टोर, इलेक्ट्रॉनिक्स, कपड़े, डेयरी उत्पादों आदि का है तो आपको उम्मीद के अनुसार फायदा होगा। ऐसे लोगों से जुड़ने से बचें जो आपकी प्रतिष्ठा को आघात पहुंचा सकते हैं। अगर बात आपकी आर्थिक स्थिति की करें तो आज का दिन सामान्य रहने वाला है। ऐसे अधिक खर्च करने से बचें। सेहत आपकी ठीक रहेगी। ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में अगर बात करें तो आज आपको अपने शब्दों का प्रयोग बहुत ही सोच समझकर करना होगा, अन्यथा आप स्वयं को विवादों में घिरा हुआ पाएंगे। पैसों की स्थिति सामान्य रहेगी। अनावश्यक खर्चों से बचें। इसके अलावा कर्ज या उधार लेकर खुद पर ज्यादा दबाव ना डालें। दफ्तर में ज्यादा इधर उधर की बातों पर ध्यान ना दें और अपने सभी काम तय समय पर पूरे करें, अन्यथा आप बिल्कुल मुश्किल में पड़ जाएंगे।
व्यापारियों को लंबी यात्रा से बचने की जरूरत है। पारिवारिक जीवन की बात करें तो घर का माहौल शांत रहेगा। यदि घर के किसी सदस्य का स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो आज उनकी सेहत में सुधार संभव है। जीवन साथी के साथ रिश्ते में सामंजस्य बना रहेगा। रोजमर्रा के कार्यों में आज वे आपकी मदद कर सकते हैं। जहां तक बात आपके स्वास्थ्य की है तो शारीरिक रूप से ही फिट रहने के लिए आपको मानसिक तनाव से दूर रहना होगा। लव राशिफल की बात करें तो बड़े भाई बहन और दोस्त आपकी प्रेरणा का स्रोत है। अगर साथी के इंतजार में है तो खुश हो जाएं, क्योंकि जल्द ही आपके दिल में खुशियों के फूल खिलने वाले हैं। आपके आकर्षण और करिश्मा किसी का भी दिल जीत सकते हैं। रिश्तों का महत्व आपसे अधिक और कोई नहीं समझ सकता। अपने अनोखे आकर्षण और मीठी मीठी बातों से आप किसी का भी दिल जीत लेंगे। आज आपकी ऊर्जा का स्तर उच्च है, लेकिन इससे आपको बेचैनी हो सकती है। आपका लव रिलेशनशिप और भी मजबूत होगा, बस वासना पर नियंत्रण रखें, क्योंकि थोड़ी सी गलती आपके सुंदर सपने को चकनाचूर कर सकती है। दोस्तों, धन राशिफल की बात करें तो समूह या क्लब आज आपके आकर्षण का केंद्र होंगे, जहां आप नए लोगों से मिलकर नए अवसर प्राप्त करेंगे। नेटवर्किंग का प्रयोग करके आप और भी तरक्की कर सकते हैं। आज अपने शुभ चिंतकों को निराश ना करें। मेहनत और ईमानदारी का बढ़िया परिणाम भी इस समय आपको प्राप्त होने वाला है। यदि आप अपनी प्रतिष्ठा को बनाए रखना चाहते हैं तो अपने आंतरिक प्रबंधन प्रक्रियाओं पर अधिक ध्यान दें। किसी रचनात्मक पेशे से संबंध रखने वालों के लिए यह शानदार समय है। ग्राहकों के सुझाव वो मूल्यवान बीज हैं जिन्हें लंबी अवधि की योजनाओं और सेवाओं में उपयोग किया जा सकता है। अपने दृष्टिकोण को विशिष्ट और रचनात्मक बनाए रखें। अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो आजकल आपके दिमाग में विदेश में पढ़ाई करने या वहां जाकर करियर बनाने का विचार चल रहा है। इस बात के बारे में आपको गंभीरता से सोचना चाहिए। विदेश में सभी अवसरों को ध्यान में रखकर चुना गया अवसर आपको लाभ देगा। अगर आपने पहले से ही विदेश में निवेदन कर दिया है तो आपको खुशखबरी मिल सकती है। आखिर में स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो आज वो दिन है जब आपके साथ कोई दुर्घटना घट सकती है, इसलिए रोड पर चलते समय सावधानी बरतें और कोशिश कीजिए रोड पर चलते समय सावधानी बरतें और बचाव के उपाय भी अपने पास रखें। अगर आप यातायात के नियमों का पालन करेंगे तो किसी तरह की दुर्घटना को होने से बचा सकते हैं। दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं लाल किताब के अनुसार माता दुर्गा के 10 रहस्य। लाल किताब के अनुसार बुधवार का दिन माता दुर्गा का दिन माना जाता है। पुराणों अनुसार बुध ग्रह का वाहन सिंह है और इनकी तुलना शक्ति से की गई है।
जिस प्रकार भक्तों का दुख हरने हेतु भगवती दुर्गा सिंह पर सवार होकर विचरण करती रहती हैं, उसी प्रकार बुध भी अपने वाहन सिंह पर सवार होकर सृष्टि में विचरण करते रहते हैं। तो आइए जानते हैं लाल किताब और माँ दुर्गा के दस रहस्यों के बारे में। पहला है, लाल किताब के अनुसार माँ दुर्गा हरे रंग का तोता, भेड़ और बकरी, सिर, जबान का मालिक बुध ग्रह है। दूसरा है, पहले माँ पैदा हुई या बेटी, इसलिए दोनों ही बुध है। मतलब आपको जन्म देने वाली माता और आपकी बेटी दोनों ही बुध है। तीसरा है, बेटी जब तक बेटी रहती है तब तक बुध है और जब तक स्वयं माँ बन जाती है तो चंद्र हो जाती है। मतलब यह कि चंद्र और बुध ही माँ बेटी है। चौथा है, बुध को बहन भी माना गया है। मतलब है कि आपकी बहन भी बुध का प्रतीक है। पांचवा है, बुध के सभी तरह के कष्ट से बचने के लिए शक्ति की ही उपासना की जाती है। लाल किताब अनुसार दुर्गा की शक्ति करने से बुध ग्रह से उत्पन्न सभी तरह के दोष मिट जाते हैं। खराब बुध अच्छा फल देने लगता है। खराब बुध से नौकरी और व्यापार में नुकसान होने लगता है। छठा है, रोज नग्न पैर दुर्गा के मंदिर जाए, दुर्गा चालीसा और दुर्गा सप्तशती का पाठ करे, माता का मंत्र ओम दुर्गा दुर्गाय नमः का जाप करे। सातवां है, बहन, बेटी, बुआ, साली और कन्याओं को खुश रखे तथा उनसे आशीर्वाद ले। बेटी, बहन, बुआ और साली का अपमान ना करे। आठवां है, बुधवार के दिन दुर्गा माता के मंदिर में जाए और उन्हें हरे रंग की चूड़ियां चढ़ाए या नौ कन्याओं को हरे रंग का रुमाल बांटे। अपने साथ हरा रुमाल जरूर रखे। नौवा है, बुधवार को नाक छिनवा कर दूसरे दिन गुरु का दान करे और नाक में तिरालीस दिन तक चांदी का तारा डालकर रखे। दसवां और आखिरी है, बुधवार के दिन गाय को हरा चारा खिलाए, साबुत हरे मुंह का दान करे और सबसे जरूरी यह कि झूठ ना बोले। बुधवार के दिन तुलसी का गिरा हुआ पत्ता धोकर खाना बहुत ही शुभ होता है। तो दोस्तों, यह थे लाल किताब के अनुसार माता दुर्गा के दस रहस्य। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल TrendingRashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।